गाइस एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं फिर से एक बार जो pharmaceutics के अंतर्गत थर्ड सेशनल में जो पूछे गए एक नंबर के क्वेश्चंस थे, उन सारे क्वेश्चंस को मैं यहाँ पर ले रहा हूँ और उन सारे ही लगभग दस के आसपास एक एक नंबर में पूछे गए क्वेश्चन थे, उन क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वह है why white soft paraffin is not use in ophthalmic ointment. कि वाइट सॉफ्ट पैराफिन जो है वो हम लोग आँखों में ऑइंटमेंट के रूप में, ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट के रूप में हम लोग यूज़ क्यों नहीं कर सकते। अगर हम ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट के रूप में वाइट सॉफ्ट पैराफिन का यूज़ करते हैं तो इसका रीज़न यह है कि हमें इसका यूज़ इसलिए नहीं करना चाहिए, वरना इससे क्या हो सकता है, आँखों में जो विज़न की जो समस्या है, अर्थात हमें देखने में दिक्कत हो सकती है जब भी वाइट सॉफ्ट पैराफिन हमारे आई के कांटेक्ट में आए आता है। इससे विजन लॉस भी हो सकता है और आंखों में इरिटेशन कॉज भी कर सकता है, ये इरिटेशन भी हो सकता है। अगला क्वेश्चन है डिफाइन एंटीजन। ये भी एक नंबर में पूछा गया क्वेश्चन था। एंटीजन का सिंपल सा मतलब होता है फॉरेन बॉडी, यानी बाहर से कोई एक अलग वस्तु या फॉरेन बॉडी की बात की जाती है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब भी हमें वैक्सीन दी जाती है तो कहीं ना कहीं उसमें क्या होता है, एंटीजन होता है, और उस एंटीजन के रिस्पॉन्स में उसके अपोजिट क्या प्रोड्यूस होता है, हमारी बॉडी क्या प्रोड्यूस करती है, एंटीबॉडी। तो एंटीजन बेसिकली क्या होता है, एक ऐसा प्रिपरेशन, एक ऐसा सब्सटेंस जो कि क्या स्टिमुलेट करता है कि एंटीबॉडी प्रोड्यूस हो, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एंटीजन कहते हैं। तीसरा क्वेश्चन था what does validation mean, कि वैलिडेशन का मतलब क्या होता है। अगर वैलिडेशन का मतलब यदि हम लोग देखें और आ, आ तो इसका बेसिकली मतलब क्या है कि जब भी हमारे द्वारा यदि हम चाहते हैं कि कोई प्रोडक्ट हम बनाएं या हम किसी भी प्रोडक्ट को बनाना चाहते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं हम यह मान कर चलते हैं कि प्रोडक्ट की क्वालिटी इस प्रकार से होनी चाहिए, इस ये ये उसके अंदर फीचर्स होने चाहिए। तो उसके अंतर्गत वैलिडेशन में हम लोग करते क्या है, उन तमाम प्रोसीजर्स को, उन तमाम प्रोसीजर्स को हम लोग जो भी प्रोडक्ट हमें बनाना है उनको क्या करते हैं, हम लोग एक डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में लेकर आते हैं, एक कागज़ पर हम लोग लेकर आते हैं और उससे हम लोग ये श्योर करते हैं कि जो भी हमारे द्वारा प्रोडक्ट बनाया जाएगा उसकी क्वालिटी क्या होगी, हाई डिग्री उसका एश्योरेंस होगा उसमें कि जब भी हम प्रोडक्ट बनाएंगे वो कहीं ना कहीं बेटर से बेटर होगा, क्योंकि उसको हमने वैलिडेट कर दिया है और इससे हमें जो प्रोडक्ट मिलेगा, हमने जो जैसा सोचा था कि इस तरह के उसमें क्वालिटीज़ होनी चाहिए, इस तरह की फीचर्स होना चाहिए, उन तमाम प्रोसेस को हम लोग एक डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में लेकर आते हैं, उसी को हम लोग वैलिडेशन के नाम से जानते हैं। चलिए अगला देखते हैं, वह है हमारा वाई एक aqueous injectable preparation should be isotonic. Parenteral की बेसिकली यहाँ पर बात हो रही है इंजेक्टेबल, ये एक तरह का डोजेस फॉर्म है। हम सभी जानते हैं कि यहाँ पर आइसोटोनिक की बात हो रही है कि जो इंजेक्टेबल्स हैं यानी जो पेरेंट्रल है, सुई है, उसका जब भी हम लोग प्रिपरेशन करते हैं यानी पेरेंट्रल बनाते हैं तो वो आइसोटोनिक क्यों होना चाहिए, क्योंकि यह ज़रूरी है कि जो भी हम पेरेंट्रल बना रहे हैं उसमें अगर वो आइसोटोनिक नहीं होगा तो हमारे जो बॉडी फ्लूइड है, जो हमारे बॉडी टिश्यूज़ हैं, सेल्स हैं, उनके साथ क्या होगा, आइसोटोनिसिटी नहीं होने पर वो क्या हो जाएंगे, या तो स्वेल हो जाएंगे यानी कि हाइपोटोनिक हो जाएंगे, या फिर हाइपरटोनिक हो जाएंगे, या फिर श्रिंक हो जाएंगे। तो हमारे बॉडी जो, अ, सेल्स हैं और जो टिश्यूज़ हैं उनके साथ कंपैटिबिलिटी मेंटेन रखने के लिए ज़रूरी है कि हम लोग इंजेक्टेबल प्रिपरेशन को आइसोटोनिक रखें। अगला क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ सीरा। सीरा का दोस्तों यहाँ पर मतलब होता है कि जब भी हम ब्लड को क्लॉट करते हैं, सपोज मैंने अगर ब्लड को क्लॉट कर दिया, अगर ब्लड को क्लॉट होने के लिए छोड़ दिया तो उसमें हमें कुछ सॉलिड पार्ट दिखाई देंगे और इसके साथ ही साथ कुछ लिक्विड पार्ट भी दिखाई देंगे। तो उन दोनों ही पार्ट में से जो भी येलो इस फ्लूइड जो हमें मिलेगा उसी को दोस्तों दरअसल हम लोग क्या कहते हैं, सीरा कहते हैं, या इसको अनदर नेम से भी जाना जाता है ब्लड का सीरम। अगला क्वेश्चन है डिफाइन क्यूसी यानी क्वालिटी कंट्रोल। अगर क्यूसी की दोस्तों आ, हम लोग बात करें तो क्यूसी का बेसिकली मतलब होता है कि हम यह चाहते हैं कि हम लोग क्वालिटी को मैनेज करें। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि जो भी प्रोडक्ट बनाया जाए वह हमारे अकॉर्डिंग, हम या कोई कंपनी यदि प्रोडक्ट बनाना चाहती है तो उसका जैसा हम क्वालिटी चाहते हैं वैसी फुलफिल होनी चाहिए। क्वालिटी फुलफिलमेंट के लिए बेसिकली यहाँ क्या किया जाता है, क्वालिटी को मैनेज किया जाता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, क्यूसी के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है what do you mean by effervescent granules. Granules आप लोगों ने दोस्तों बनाया भी होगा, लैब में भी बनाया होगा, और हम सभी जानते हैं कि ग्रेन्यूल्स जो होते हैं वो एक तरह के सॉलिड डोजेस फॉर्म ही होते हैं, और उसके अंतर्गत बेसिकली ये होते क्या है, सिट्रिक एसिड और सोडियम बाइकार्बोनेट से ये बेसिकली मिलकर बने होते हैं। और जब ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं तो क्या रिलीज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होता है। और वाटर के साथ अगर इनको रिएक्ट कराया जाए तो उसमें ये बबल्स छोड़ते हैं, जो कि इसका इंडिकेशन होता है कि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रेजेंट है। इसी का मतलब होता है एफरवेसेंट ग्रेन्यूल्स।
अगला क्वेश्चन है डिफाइन इंसफ्लेशन। इंसफ्लेशन का बेसिकली दोस्तों मतलब होता है कि एक ऐसा प्रिपरेशन, एक ऐसा सब्सटेंस या ऐसा प्रोसीजर जिसमें बेसिकली इंसफ्लेशन के माध्यम से किया क्या जाता है कि जो भी आ, हमें चीज़ें देनी है या डोजेस फॉर्म देना है, चाहे वो गैस है चाहे पाउडर है, उसको हम लोग बेसिकली म्यूकस में देते हैं, चाहे वो ईयर का हो चाहे आई का हो एटसेट्रा। तो और बेसिकली हम लोग देखें तो मेनली और जनरली इसको सर्जिकल प्रोसीजर्स में भी दिया जाता है। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, वह है ninth, what does C G M P mean. यहाँ पर यदि हम लोग देखें तो सी का दोस्तों मतलब है, सी का मतलब क्या होता है, करंट गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस, यानी कि जो भी प्रोडक्ट हमारे द्वारा बनाया जाएगा उसमें यह ध्यान रखा जाए कि उसका स्टैंडर्ड, उसकी क्वालिटी और उसका डिज़ाइन, जैसा भी हम लोगों ने डिज़ाइन किया है वो कंट्रोल्ड मैनर में हो, एक प्रॉपर डिज़ाइन हो, उसकी क्वालिटी अच्छा हो, तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, करंट गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस। और इसको हमारे यहाँ रेगुलेट और इन्फोर्स्ड कौन करता है, बेसिकली एफ डी ए यानी फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन इसको रेगुलेट एंड इन्फोर्स्ड करने का काम बेसिकली करता है। अगला और लास्ट क्वेश्चन है live give example of live attenuated vaccine. दोस्तों हम सभी जानते हैं कि वैक्सीन का बेसिकली मतलब क्या होता है, एक ऐसे एंटीजेनिक मटेरियल्स जिनको बेसिकली इंट्रोड्यूस किया जाता है तो वो क्या प्रोड्यूस करते हैं, हमारी बॉडी उसके रिस्पॉन्स में क्या प्रोड्यूस करती है, एंटीबॉडी, तो उसको वैक्सीन कहते हैं। उसी वैक्सीन में से एक टाइप में क्या है हमारा लाइव एटीन्यूटेड वैक्सीन, और उसका यहाँ पर एग्जाम्पल पूछा गया है। तो एग्जाम्पल में हम लोग मीजल्स का वैक्सीन लिख सकते हैं या मम्स के वैक्सीन लिख सकते हैं या फिर रुबेला हो, रोटा वायरस हो, इन तमाम वैक्सीन जो हैं ये किसके एग्जाम्पल हैं, लाइव एटेन्यूटेड वैक्सीन के एग्जाम्पल हैं। तो ये तमाम डिस्कशन था, एक नंबर में पूछे गए वो सारे क्वेश्चन जो कि थर्ड सेशनल पेपर में सूटिक्स के पेपर में पूछा गया था। तो ये था आज का हमारा वीडियो, कैसा लगा आप ज़रूर बताएं। थैंक यू, धन्यवाद।